स्नैप चैट पर अपनी फोटो और मन पसंद गाने के साथ वीडियो कैसे बनाया जाता है तो आज इसी टॉपिक पर हम डिसकस करने वाले हैं तो वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी से एक चोटी सी रुक्वेस्ट है दोस्तों अगर वीडियो पसंद आये तो वीडियो को लाइक जरूर करें और जिन दोस्तों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो स्नैप चैट पर अपनी फोटो के साथ वीडियो बनाने के लिए यहाँ पर मैंने Snapchat application को open कर लिया है यहाँ पर मैंने चेक किया है हमें कहीं पर भी ऐसा कोई feature नहीं दिया गया है जिसमें हम अपनी photos को add करके और मनपसंद music को लगा के वीडियो है कची सी बना सकें तो इस condition में हमें एक अलग से application की जरूरत पड़ेगी तो जिस application के दुआरा photos को use करके वीडियो बनाने वाले हैं उस application का नाम Viva Video Editor है और इस application का link आप सभी को इस वीडियो के description में मिल जाएगा वहां से आप इस application को download कर लीजिए download होने के बाद आप सभी ने application को open कर लेना है और इस application का ये main interface open हो जाएगा और यहां पर हमने slide show के option के उपर click कर लेना है इसके बाद हमारे phone की gallery open हो जाएगी यहां पर आप सभी की photos नजर आना शुरू हो जाएगी तो आपने उन photos को select कर लेना है जिसके साथ आप video बनाना चाहते हैं तो यहां से मैं अभी photos को add करने जा रहा हूँ आप यहां पर देख सकते हैं simple click करेंगे photos के उपर और उसके बाद next पर click कर लेंगे और उसके बाद हम इसी interface पर आजाएंगे यहां पर हम अपनी photos को और ज़्यादा अच्छा बनाने के लिए कुछ edits कर सकते हैं जैसे कि यहां से अगर हमने theme change करनी है अपनी वीडियो की तो आप सभी को यहां पर अलग लग theme मिल जाएंगी तो आपनी theme को download करना है और उसके बाद theme है जो आपकी वीडियो पर apply हो जाएगी आप यहां से अपनी मनपसंद themes को भी add कर सकते हैं theme लग जाने के बाद अभी हम अपनी वीडियो के background में music भी यहां से add कर सकते हैं तो उसके लिए music पे click करेंगे तो यहां से आप सभी music भी अपनी वीडियो के background में add कर सकते हैं या फिर अगर आप अपनी खुद की voice add करना चाहते हैं वीडियो के background में तो आप सभी ने add voiceover के उपर क्लिक करना है और उसके बाद start पे क्लिक करने के बाद टिक के उपर क्लिक कर दीजे जिसके बाद आप सभी की वीडियो के background में है जो आपकी voice भी add हो जाएगी और उसके बाद इस वीडियो के background में अगर आप कोई music लगाना चाहते हैं तो आप सभी ने यहाँ पर replace music के उपर क्लिक कर देना है जिसके बाद यहाँ पर आप सभी को अलग अलग music मिल जाएंगे dance rock, bollywood hits और भी अलग अलग category से related music आपको मिल जाएंगे अगर आप अपनी phone की खुद की gallery में से किसी music को लगाना चाहते हैं यूर music पर क्लिक कर लिजिए और इसके बाद आपकी phone की gallery में से सभी music यहाँ पर आ जाएंगे तो simple आपनी उस पर select करने के बाद music को यहाँ पर है जो अपनी वीडियो के background में add कर लेना है इसी के साथ आप सभी add sound effect भी अपनी वीडियो के background में add कर सकते हैं तो यहाँ पर music लग जाने के बाद simple हमने back के button पर press कर लेना है और उसके बाद clip edit पर click करके आप सभी अपनी वीडियो को edit करना चाहते हैं तो आप यहाँ पर अपनी clip को edit भी कर सकते हैं यहाँ से duration पर click करके आप सभी अपनी वीडियो की duration कम या फिर ज्यादा भी कर सकते हैं और उसके बाद आप सभी ने टिक पे कलिक कर लेना है और इसी तरह अगर आप अपनी वीडियो के उपर कुछ songs वगड़ा एड करना चाहते हैं तो आप सभी ने टेक्स्ट के उपर कलिक करके यहाँ पर है जो टेक्स्ट पर सेलेक्ट कर लेना है तो यहाँ पर आप कुछ भी लिख सकते हैं अगर आप वीडियो के उपर add करना चाहते हैं और साथ में आप style भी change कर सकते हैं अपने text का तो आपने style पर click करके यहाँ पर है जो अलग-लग text आपको मिल जाएंगे आप सभी ने style को भी यहां से select कर लेना के और इसके बाद आप सभी अपनी video के उपर filter भी लगा सकते हैं तो filter पर click कर लीजिए तो यहाँ पर आप सभी को अलग लग है जो filter मिल जाएंगे तो आपने यहाँ पर है जो category select करने के बाद आपने filter को यहाँ से है जो select कर लेना है जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं फिल्टर है जो यहाँ पर लग चुका है फिलाल मैंने music को यहाँ पर mute कर दिया है और अभी हमने Snapchat application को open है जो कर लेना है तो चलिए मैं open कर लेता हूँ Snapchat open हो जाने के बाद हमने यहाँ पर अपनी gallery के उपर click है जो कर लेना है camera roll में आ जाने के बाद आपको first पर ही अपनी वीडियो मिल जाएगी जो अपने अभी ready की होगी और उसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारी है जो वीडियो आ चुकी है तो आपनी यहाँ पर simple है जो नीचे है जो next पर click करके Snapchat story में add कर लेना है तो दोस्तो इस application को use करके हम अपनी photos और मनपसंद music के साथ बहुत ही असानी से वीडियो त्यार कर सकते हैं तो दोस्तो मैं उमीद करूँगा आप सभी को पता चल गया होगा तो दोस्तो वीडियो helpful रही हो तो वीडियो को like कर दीजिए और आगी की आने वाली वीडियो को देखने के लिए